लोगसभा आम चुनाव में शानदार प्रदर्शन के बाद इंडिया गटबंधन का एवरेज एक बहतर स्ट्राइक रेट के साथ लगातार बरकरार बना हुआ है लोगसभा के बाद पहली बार 13 सीटों पर उपचनाव कराई गए थे जिनके नतीजे 13 जुलाई को सारवजने कर दिये गए इन उपचनावों में बिहार पश्चिम बंगाल से लेकर उत्तराखंड तक बीजेपी को बड़ी हार का सामना करना पड़ा है और इंडिया अगटबंदन ने 13 में से 10 सीटों पर जीत हासिल कर ली है तो वहीं बीजेपी के खाते में महज 2 ही सीट आ सकी है अब वही हाल उससे भी बुरा हाल भारती जनता पार्टी का होने वाला है अयुद्या की हार के जखम अभी भर ही नहीं पा रहे थे या कहें कि अखलेश यादब ने ठान रखा था कि जखम हरा ही रखा जाए अयुद्या का दुख अभी भरा भी नहीं था कि एक और बड़ा जखम भाजपा के लिए बद्रीनात ने दे दिया है बद्रिनाथ सीट पर हुए उप्चुनाव में भी भाजपा हार गई है जो दर्शक, अयुद्या और बद्रिनाथ में संबंध इस्थापित नहीं कर पा रहे और भाजपा के डाउन फॉल को समझ नहीं पा रहे हैं वो थोड़ा इंतजार करें फैक्ट्स एन फिगर्स में सारे डाउट्स को किलियर किया जाता है बस शर्त ये है कि एपिसोड के अंत तक बने रहना है आपको इस एपिसोड में उप्चुनाव के साथ साथ बात होगी राजसभा में भी कम हो रही भाजपा की सीट्स जिससे अब विधियक पारित करने में भाजपा को मुश्किल का सामना करना पड़ेगा ऐसे में वन नेशन, वन इलेक्शन, यूनिफॉर्म, सिविल कोर्ट जैसे विधियक कैसी पास होंगे भारती जनता पार्टी के कारे करता को किसी भी स्थिती में बैक फूट पर आने की आउसिक्ता नहीं है किसी भी स्थिती में नहीं है क्योंकि आपने कारे किया है आप विपक्स में थे, जनता के मुत्वा को लेके लड़ते थे आज जब सरकार में थे याद करिए उत्तर प्रदेश के अंदर सुरक्सा का ये वातावरण आपको आज देखने को मिलना होगा याद करिए इसी मुहर्रम के समय में सड़के खाली हो जाती थी सूनी हो जाती थी आज मुहर्रम आजजित हो रहा है इसका पता भी नहीं लग रहा है यूपी के लोकसभा चुनाव में खराप रदर्शन के बाद दस सीटों पर होने वाले उप्चुनावों में योगी आदितनाथ के पॉलिटिकल करियर पर क्या विराम लग जाएगा ये चुनाव कहा कहा होगा और बिहार के चार सीटों पर उचुनाव कहां कहां होने हैं इन सब पे भी बात करेंगे नमस्कार मैं हमन्त और आप देख रहे हैं मॉलिटिक्स लोकसभा चुनाव होने के बाद कई ऐसे उम्मीदवार सांसत चुने गए थे जो पहले से अपने अपने राजियों की किसी न किसी विधानसभा सीट से विधायक चुने हुए थे जैसे यहां मुझे एक नाम अवधेश प्रशाद का यादा रहा है होता ये है कि ऐसे विधायक जो MP यानि सांसत का चुनाव लड़ते हैं और जीत जाते हैं तो उन्हें किसी एक का कारे भार का निरधारन करना होता है एक बार में वे या तो सांसत बने रह सकते हैं या फिर विधायक अब ऐसे विधायक जो सांसत बने रहने का चुनाव करते हैं उन्हें अपनी विधान सभा सीट का सिया करना पड़ता है जिससे वो सीट खाली हो जाती है सीट खाली होने का दूसरा कारण हो सकता है किसी विधायक का निधन हो जाए ऐसी इस्तिती में फिर से चुनाव कराए जाते हैं जिनें उप चुनाव कहा जाता है तीसरा कारण ये भी हो सकता है कि किसी पर जगन अपराद सिद्ध हो गया हो तो ऐसी ही सीटों पर 10 जुलाई को कुल 7 राजियों की 13 सीटों पर वोटिंग होई इसमें सबसे ज्यादा चार सीटें परश्य बंगाल की रही वहीं हिमाचल परदेश की तीन चुनाव भोशित करवाए और मुझे खुशी है कि हमाचल की जनता ने जनवल का साथ दिया और धनवल की प्राजे हुई उत्राखंड की दो और पंजाब, तमिलनाड, मध्यपरदेश, बिहार की एक-एक सीट पर चुनाव के नतीजे 13 जुलाई को आई थे इन सभी 13 सीटों पर 121 उम्मीदवार अपनी किसमत आजमा रहे थे पर्षे मंगाल की 4 सीटों में राय गंज थी जहां पहले भाजपा जीती थी जो उप्चनाव में TMC ने जीत ली राना घाट से भी BGP जीती थी जो अब TMC ने जीत ली है बागदा से भी पहले भाजपा का विदायक था लेकिन अब वहां TMC का विदायक हो गया है और 34 सीट मनिक तलाकी थी जहां पहले भी TMC जीती थी और इन उप्चनाव के बाद भी वहां TMC ही जीती है इसके बाद हिमाचल परदेश की तीन सीटे थी देहरा, हमीरपुर और नालागड और तीनों पर विदान सभाग के चुनावों में निर्दली उम्मीदवार जीती थी लेकिन उप्चनावों में इन तीन में से हमीरपुर को भाजपाने जीत लिया जबकि बाकी दोनों सीट कॉंग्रेस के खाते में चली गई है उत्राखंड की दो सीटे थी, एक बद्रीनाथ जहां से कॉंग्रेस पहले जीती थी और दूसरी सीट मंगलोर जहां बीएसपी पहले जीती थी इन दौनों सीटों पर उप्चनावों के बाद कॉंग्रेस ने जीत दर्ज की है हरीश रावत ने बद्रीनाथ में बीजेपी की हार को लेकर कहा कि उपर वाला और टकरती अतिवाद का दंड तो देती ही है भगवान राम की धरती अयोध्या में इंडिया ब्लोग की जीत बहुत महत्वपूर रही अब इस पर बद्रीनाथ की जीत ने भी महर लगा दी है बद्रीनाथ की जीत के साथ भगवान विश्णू ने कह दिया तथास्तू कॉंग्रेस देखिएगा समय आएगा हम केदारनाथ से भी जीतेंगे राहुल शिवभक्त हैं और केदारनाथ का भी आशीरवाद ने मिलेगा अब बीजेपी का आतिवाद नहीं चलेगा अयोध्या यानि फैजाबाद लोगसवा सीट के साथ बद्रीनाथ की सीट इसलिए ज्यादा सेलिब्रेट की जा रही है क्योंकि ये शहर मंदिरों और धार्मिक गतिविधियों उसके लिए ज्यादा जाना जाता है बद्रीनाथ धाम ऐसा धार्मिक इस्थल है जहां नर और नारायन दोनों मिलते हैं धार्म शास्त्रों की मानता की अमसार इसे विशाल पूरी भी कहा जाता है और बद्रीनाथ धाम में श्री विश्नु की पुजा होती है इसलिए इसे विश्नु धाम भी कहा जाता है कुमार को बड़ा जढ़का दिया है पंजाब की एक सीट जालंधर पश्चिम में पहले भी आपका विधायक था इस बार भी आप जीतने में काम्याब हुई है तमिलनाडू की एक सीट विक्रवंडी से पहले भी DMK जीती थी इस बार भी DMK जीत गई है लेकिन एक मध्य परद कॉंग्रेस पर थी, कॉंग्रेस ने दो ऐसी सीटें जीतनी जिन पर पहले निर्दली या बीएसपी का विदाहक था, वहीं एक सीट खोवी दी है, जबकि T.M.C. को सीधा सीधा तीन सीटों का इस बार फायदा हुआ है, जाहिर है आप इसके बाद होने जा रहे दस सीटों पर सधेस प्रसाद की खाली की हुई है, कटहरी अंबेड कर नगा सपा के लाल जी वर्मा की खाली की हुई, कुंदर की मुरादाबाद जिया और रहमान की खाली की हुई, सीसा माउ कानपूर इर्फान सोलंकी की सदसिता रद्ध होने की वज़े से खाली हुई है, में डॉक्टर विनोत कुमार सिंग बीजेपी के टिकेट पर सांसब बने हैं, इसलिए वो भी खाली है, इन दस सीटों पर चुनाव फिर से होना है, और भाजपा अब किंग करतव वे में मूड लग रही है, मने उसे समझ नहीं आ रहा कि अब आगे क्या करना चाहिए, जो डैमेज लुक्सभा चुनाव और इन उप चुनावों में मिला है, उसे कंट्रोल करने का तरीका भाजपा के रड़नीतिकारों को मिल नहीं रहा है, इसलिए उत्तरपरदेश में फिर एक बार बैक टू बेसिक्स जाते दिख रहे हैं, यानि पुराने रास्ते पर आ रहे है जैसे पहला तो उत्तरपरदेश में अब बुल्डोजर नियाय ने जोर पकड़ लिया है, राजधानी लखनों में तमाम बरस्तियां उजाली जा रही है, बुल्डोजर अब अकवर नगर अबरार नगर होते हुए पंत नगर पहुँचने वाला है, इसके खलाफ नागरिक समाज और तमाम राजनेतिक दल लड़ने के लिए कमर कस रहे हैं, दूसरा प्रदेश में मौब लिंचिंग की घटनाओं की बाड़ा गई है, शामली के थाना भवन थाना छेत्र में कथित मौब लिंचिंग से फिरोज की मौत हो गई, घटना की सोशल मीडिया पर रेपोर् मौब फरीद की अलीगड में पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी, मुस्लिम का एक मात्र नित्रुत्त करने वाले आजम खान पर दमन, चक्र और बुल्डोजर का कहर बरपा होना लगाता जारी है, आश्चर नहीं कि हातरस कांड पर बुल्डोजर अब तक शान्थ है क्योंक इसका पीडिये काम कर गया और दलित अब मायवती के अन्य विकल्प के रूप में अब समाजबादी पार्टी को भी पसंद कर रहे हैं, फिर भी यूपी में योगी अधितनात की कोशिस रहेगी कि खोया हुआ वोट वापस लाया जाए, यही कारण है जिस आदमी के कारिकर में 100 से ज्यादा लोग मारे गए हो, उसका FIR में नाम तक नहीं है, SIT गठित हो गई, चार्ट सीट दायर हो गई, अब सवरों को बर्खास्त कर दिया गया, आयो जकों को जेल भीज दिया गया, लेकिन बाबा पर कोई आश नहीं आई, जाहिर है सामपरदाइक धुर्वी कर से हटा सकती है, भाजपा के अंदर और NDA के अंदर ऐसे संकेत हैं कि सब कुछ ठीक नहीं है, खुद पार्टी के विधायक अगले चुनाव में हार की भविश्यवानी कर रहे हैं, तो दूसरे प्रभावशाली विधायक अपनी सरकार में किये गए ब्रष्टाचार पर दोनों की पराजे हुई है, क्योंकि अब तक जो मोदी योगी का नाम साथ लेकर डबल इंजिन की सरकार के कारणा में गिनवाते फिरते थे, वही लोग मोदी योगी का नाम साथ में लेने भर से कत्रा रहे हैं, और भाजपा के सहायक दल भी अब भाजपा की भाशा नहीं बोलते दिख रहे, ओम प्रकाश, राजभर और निशाद पालिटी के विधायक हाल ही में नीट लीक प्रम पेपर मामले में गिरफतार भी किये गए हैं, किसी भी भाज में नोकरी चाहिए, किसी भी भाज में आपके भाई को, आपके परिवा, बच्चे को, आपकी बच्ची को नोकरी चाहिए, तब भारम भरने के बाद, प्रहू का कते, का आता है हो, काल लेटर, अइडिमीट कार्ड या काल लेटर जो भी कहते हो भाई, काल ल देखने में ऐसे लग रहे हैं, इनके कम से कम कई लाख चेला लोग नवकरी कर रहे हैं, अब सबको नवकरी इनुने दिया, तो आप लोग भी मेनद कर रहे हैं, तो आप बताओ आपको भी नवकरी चाहिए कि नहीं चाहिए, तो पढ़ाई लिखाई अपने बच्चों को चां में खड़ा कर रही हैं आने वाले दिनों में यूपी के उप्चनावों में जितनी उम्मीद की जा रही है उतनी सफलतार नहीं मिली तो ये गुट बना कर लड़ने वाली लडाईयां और तेज होने के आसार दिख रहे हैं और एक बार दलित पिछडों ने अगर जाती जनगर जैसे सवालों के सुरों को तेज किया तो उत्तर प्रदेश में राजिनीतिक सामाजिक धुर्वी करण और तेज होता जाएगा जो NDA में तूटका कारण बनेगा जहां तक कॉंग्रेस की बात है उसने जग जीवन राम के जनम दिन के बहाने दलित वस्तियों में सहभोज आ सपा एसा लगता है कि लोकसभाचुनाब के सफल फॉर्मूले को ही फिर से आज माना चाहती है पीडिये के माध्यम से दलित विश्णों अलप संख्यकों को एक जुट करने का उसका जोर है कॉंग्रेस और सपा का साथ रहना मुस्लिम दलित अति पिछड़े वोटों को आकर परशित करने की अनेवार ये शर्त बन गया है इसलिए ये गठवंधन विपक्ष के लिए आज एक स्वाभाविक जरूरत मालूम पड़ता है उत्तर परदेश के बाद बिहार की चार और सीटों पर उक्चनाव करवाया जाना बाकी है पहली है भोजपुर जिले के तरारी विधानसभाव सीट से CPIML के विधायक रहे चुदामप्रसाद अब आरा लोगसभाव सीट से सांसद बन चुके हैं दूसरी कैमूर जिले के रामगर विधानसभाव सीट से RJD के विधायक रहे सुदाकर सिंग अब बकसर लोगसभाव सीट से सांसद बन चुके हैं गया जि इस बात में कोई संधिय नहीं कि भाजपा के लिए आने वाले उप्चुनावों में मुश्किलें ज्यादा होंगी लेकिन नई परेशानी एक ये भी है भाजपा के सामने जो आ रही है क्योंकि राजसबह में बीजेपी के चार मनोनीत सदस से 13 जुलाई को रिटायर हो चुके ये चार राकेश सिन्हा, राम शकल, सोनल मान सिंग और महेश जेट मलानी है इसके बाद राजसबह में पार्टी की ताकत 86 रह गई है वहीं बात करें एंडिये की तो ये 101 हो जाती है जबकि मजोरिटी के लिए ये संख्या होनी चाहिए 104 है और विपक्ष के नेता का पद ब 11 सीटों पर चुनाब होने से संभवत है इंडिये को आठ सीटें और इंडिया ब्लोग को तीन सीटें मिलने की संभावना है MON तیănिया गाना से कौंग्रिज को मिलने वाली सीट भी शामिल है इससे कौंगरिज के सीट की संख्या 27 हो जाएगी जो राजसभामें विपक्ष के नेता का पद बरकरार रखने के लिए आवश्यक सीटों से दुआ देख है वरतमान में इंडिया ब्लोग के सभी सदस्यों की संख्या 87 है वहीं ऐसे सांसत जो ना तो इंडिया गटवंदन का हिस्सा है और ना ही एंडिये का हिस्सा है उनकी संख्या 39 है बहरहाल जाते जाते ए और यहां तक आ ही गए हैं तो मॉलिटिक्स को सब्सक्राइब भी कर जाएए शुक्रिया